से बीच रूस यूकरेन की जंग से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है अमेरिका हत्यारों से रूसी सेना पर हमला करेगा यूकरेन रूस के खिलाफ अमेरिकी हत्यारों के इस्तिमाल को मंसूरी मिल गई है बाइडन ने हत्यारों के इस्तिमाल को मंसूरी दी है बाइडन के फैसले से रूस के राश्पती फुतिन जो है वो फिलाल परिशान है तो ये बड़ी खबर अमेरिका जिस तरह से यूकरेन की लगातार इस जंग में मदद कर रहा है और अब ये का जा रहा है कि जो अमेरिका से हत्यार मिले है यूकरेन को उन्ही हत्यारों से रूस पर यूक्रेन हमला करेगा। रूस के खिलाफ जंग में पिछरने के बाद अब एक बार फिर से वापसी करने को यूक्रेन पूरी तरह से तयार हो गया है। पुतिन की धमकी के बाद अमेरिका का बड़ा एलान रूस के खिलाफ यूएस के हथियार इस्तिमाल करेगा यूकरेन अमेरिकी हथियारों से यूकरेन की बढ़ी ताकर बाइडेन के फैसले से जेलिंस्की का जोशाई सदमे में पुतिन रूस के खिलाफ जंग में पिछड़ने के बाद अब एक बार फिर से वापसी करने को युकरेन पूरी तरह से तैयार हो गया है दरसल रूस-युक्रेन जंग के बीच अमेरिकी राश्रुपती जो बाइडन ने युक्रेन को रूस के खिलाफ उसके हत्यारों का इस्तिमाल करने की मंजूरी दे दी है युक्रेन इन हत्यारों से रूसी सेना पर सीधा हमला कर सकता है अमेरिकी अधिकारियों ने बताया कि युक्रेन अमेरिकी ATA CMS मिसाइल का इस्तमाल खारकीव को रूसी सेना से बचाने के लिए कर सकता है इसकी रेंज 300 किलो मीटर है, हलांकि इनका इस्तमाल रूसी सीमा की अंदर युक्रेन नहीं करेगा रूसी ने 10 माई से खारकीव में हमले तेज कर दिये थे इसके बाद युक्रेन के राश्रुपती जेलिंसकी ने अमेरिका और पश्रिमी देशों से उनके दिये गए हत्यारों को रूस के खिलाफ इस्तमाल करने की मनजूरी मांगी थी दरसल अमेरिका ने पहले युक्रेन को रूस के खिलाफ उसके हत्यारों को इस्तमाल करने से मना कर दिया था अमेरिका को डर था कि अगर उसके हत्यारों का इस्तमाल रूस के खिलाफ हुआ तो रूस इसे सीधे अमेरिका का हमला मानेगा अमेरिकी अधिकारियों ने कहा कि पहले भी यूक्रेन के अमेरिकी हतियारों के इस्तिमाल पर कोई आपचारिक प्रतिबंध नहीं था हलंकि इस बात का डर था कि अगर ये रूस के खिलाफ इस्तिमाल हुए तो पुतिन सक्थ कदम उठा सकते हैं वहीं कुछ दिनों पहले अमेरिकी विदेश मंतरी एंटनी ब्लिंकन ने कहा था हमारी विदेश नीती समय के साथ बदलती या परिवर्तित होती है युकरेन को हतियारों का जखीरा देने का फैसला अमेरिका ने ऐसे समय में लिया है जब दो दिन पहले रूस के राश्रुपती पुतिन ने युकरेन को हतियार देने वाले देशों को चेतावनी दी थी पुतिन ने कहा था कि युक्रेन जिस देश इसे मिले हत्यारों से रूस पर हमला करेगा उस देश को गंभीर परिनाम भुगतने होंगे इससे पहले पिछले महीने फ्रांस के राशुपती इम्मैन्वल मैकरो ने कहा था कि पश्टिमी देश युक्रेन में सेना भेज सकते हैं रूस की तरफ से इस पर भी कडिया पत्ती जताई गई थी रूस की और से कहा गया था कि ऐसी किसी कोशिश के गंभीर परिनाम होंगे अब भले ही रूस दुनिया भर के देशों को युक्रेन को हतियार देने के बदले परिनाम भुगतने की धमकी दे रहा हो लेकिन फिलहाल अमेरिका से हत्यार पाने के बाद युक्रेन एक बार फिर से रूस के सैनिकों पर जोरदार पलट बात करने में सक्षम जरूर हो गया है Bureau Report, India News